Hello friends, Madhav Keshav channel में आपका स्वागत है। आज कॉटन के कपड़े से पोशाक बनाएंगे, ना लेस लगाएंगे ना बुकरम लगाएंगे, दो कलर के कपड़े से पो सुंदर पोशाक बनाएंगे। इस पीस के मैंने दो पीस काट के रखे हैं, दोनों में से एक एक पीस काट के रखा है। पहला पीस है, ये देखिए, इसका मेजरमेंट तीन इंच से एक पॉइंट दो पॉइंट कम ही रखा है। दूसरे फैब्रिक का मेजरमेंट देखिए, ये देखिए चार इंच से दो पॉइंट कम ही रखा है मैंने। ये सीधी साइड है और ये देखिए इधर से इसकी भी ये पीछे की साइड है, इसकी सीधे की सीधी साइड है ये। यहाँ दोनों की सीधी साइड रखेंगे, पीछे वाली साइड रखेंगे और पीछे वाली साइड रखकर यहाँ सिलाई लगाएंगे। ये देखिए यहाँ सिलाई लगा दी है, एक पीछे की साइड लगी है, एक सीधी साइड मैंने सिलाई लगाई है। इसको यहाँ से मोड़कर पीछे की साइड वाले को इस तरह से मोड़ेंगे और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। यहाँ इस तरह से रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। ये देखिए यहाँ पर सिलाई लगा दी है और इसको भी ये देखिए इस तरह से मोड़ेंगे, दोनों हिस्सों को मोड़कर सिलाई लगाएंगे, लेस नहीं लगाएंगे। यहाँ पर इधर से भी मैंने सिलाई लगा दी है और इधर से भी सिलाई लगा दी है, दोनों तरफ से सिलाई लगा दी है। ये देखिए हमारा साढ़े चार इंची का ये पूरा फैब्रिक बनकर तैयार हुआ है। इतना मैंने साढ़े चार इंची का बनाया है। आधा इंची सिलाई में लगेगा तो चार इंची का ही बैठेगा। तो चौड़ाई मैंने चार इंची की रखूँगी इसकी और लंबाई साढ़े तैंतीस इंची की रखूँगी। ये देखिए साढ़े तैंतीस इंची की मैंने लंबाई रखी है। पूरा फैब्रिक मैंने साढ़े तैंतीस इंची का रखा है। ये इतना तैयार हो गया है और अब इसको इस तरह से सलवटे डालेंगे। एक एक इंची की दूरी पर हम ये सलवटे डालेंगे, आधा आधा इंची लेंगे और इस तरह से मैंने ये सलवटे डाल दी है। एक इंची का ये फैब्रिक काट के तैयार किया है। इसको डबल करेंगे, इस तरह से मोड़ेंगे और मोड़कर आधी दूरी में सिलाई लगाकर फिर ये सलवटें इसके साथ में जोड़ेंगे, यहाँ तक सिलाई लगाकर। यहाँ पूरे में सिलाई लगाकर तैयार कर दी है। ये चोली के लिए मैंने काट के दो फैब्रिक एक एक इंची के तैयार किए हैं। कॉटन के पीस से ही मैंने ये दो काट के तैयार किए हैं। रेड वाला मोड़कर यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। ये देखिए यहाँ पर मैंने मोड़कर सिलाई लगा दी है। अब ये ये भी इसे भी मोड़कर इस तरह से हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। ये देखिए यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है और इसकी लंबाई मैं दस इंची की रखूँगी। तो यहाँ दस इंची की मैंने इसकी रख दी है और इस तरह से मोड़ेंगे और यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे। ये देखिए यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है और या इस तरह से रखेंगे और यहाँ पर हम सिलाई लगाकर ये पोशाक बनाकर तैयार करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी सुंदर पोशाक बनकर तैयार हुई है। फ्रेंड्स, पोशाक बनाना अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आगे इसकी केप बनाना देखते हैं। तो इसी तरह से मैंने एक इंची का, ये देखिए डेढ़ इंची का मैंने ये फैब्रिक काट के तैयार किया है और इसको हम डबल करेंगे। दूसरे कलर में मैंने ये डबल लिया है और ये देखिए साढ़े चार इंची का मैंने ये फैब्रिक काटा है। डबल में मैंने इसको जोड़कर रखा है। इस तरह से हम यहाँ पर सलवटें डालेंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने ये सलवटें पूरे में सलवटें डालेंगे। ये मैंने सलवटें पूरे में डाल दिया और सिलाई लगा दी है। दो सिलाई मैंने लगाकर तैयार की है। यहाँ से रखेंगे और यहाँ पर मशीन की सिलाई लगाएंगे। इसे पहले हम सुई धागे से यहाँ कवर करेंगे, इसको सुई धागे से छोटी छोटी सलवटें डालेंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने ये सुई धागा कोप लिया है और यहाँ पर मशीन से सिलाई लगाकर इसे कवर करेंगे। ये हमने कैप बनाकर तैयार कर दी है। देखिए फ्रेंड्स, कितना सुंदर पोशाक बनकर तैयार हुआ है।